प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में वार्षिक परीक्षा 2022 कक्षा ग्यारहवीं व्यवसाय अध्ययन विषय के पेपर का फुल पेपर का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे, जिससे कि आप सबको सब कुछ समझ में आ सकें। तो प्यारे विद्यार्थियों, बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कक्षा ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा पेपर व्यवसाय अध्ययन विषय का फुल सॉल्यूशन आपको किस प्रकार से तैयार करना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर उत्तर नंबर छः देख पा रहे हो। यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि व्यवसाय किसे कहते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, व्यवसाय किसे कहते हैं, तो देखिएगा ये इसका उत्तर है पूरा। व्यवसाय एक मानवीय क्रिया है जो आवश्यकताओं की संतुष्टि द्वारा लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से वस्तुओं और सेवाओं के नियमित उत्पादन व हस्तांतरण से संबंधित है। पेशा वह क्रिया है जिसके लिए विशेष योग्यता, शिक्षण प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है तथा सेवा भावना से की जाती है, जैसे कि डॉक्टर, वकील आदि। तो देखिएगा दोस्तों, इसमें यह प्रश्न पूछा गया था कि व्यवसाय और पेशा किसे कहते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, व्यवसाय और पेशा किसे कहते हैं ये यहाँ पर बता दिया गया है। और उसी के नीचे दोस्तों जो क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, इसके भी आप उत्तर यहाँ से नोट कर लीजिएगा। क्या प्रश्न था उसके अथवा वाला, उसके अथवा वाला प्रश्न था व्यवसाय के सामाजिक उद्देश्य लिखिए। ये दोस्तों आपके व्यवसाय के सामाजिक उद्देश्य पूरे के पूरे आप यहाँ से इसको नोट कर सकते हो, जैसे कि रोजगार सृजन करना, कर्मचारी कल्याण, गुणवत्तापूर्ण उत्पाद, सही विज्ञापन, समय पर व उचित भुगतान करना आदि जो है दोस्तों ये व्यवसाय के सामाजिक उद्देश्य हैं, जिनको आप सभी को नोट कर लेना चाहिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन उत्तर प्रश्न नंबर सात में आपसे पूछा गया था व्यवसाय और पेशा में अंतर आपको लिखना था। किसमें दोस्तों? व्यवसाय और पेशा में अंतर आपको लिख के बताना था, जो कि यहाँ पर आपको बताया गया है। व्यवसाय और पेशा में क्या क्या अंतर है दोस्तों, आप इसको समझ सकते हो। विशिष्ट एवं ज्ञान योग्यता के आधार पर व्यवसाय करने के लिए विशिष्ट ज्ञान व किसी न्यूनतम योग्यता की आवश्यकता नहीं होती है। पेशे में विशिष्ट ज्ञान और योग्यता के ही होना आवश्यक होता है। इसी प्रकार से अगला आप यहाँ पे देख पा रहे हो, व्यवसाय में व्यवसायी को प्रतिफल के रूप में लाभ प्राप्त होता है, पेशेवर व्यक्ति को अपनी सेवा के प्रतिफल के रूप में फीस मिलती है। और उसी के नीचे दोस्तों अगला क्वेश्चन दिया गया पूंजी। व्यवसाय के अंतर्गत पूंजी उसकी प्रकृति के आकार के अनुसार होती है और पैसे के सामान्य पूंजी की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सभी लोगों को व्यवसाय और पैसे में अंतर पूरा याद कर लेना चाहिए, जो कि यहाँ पर आपको पूरा बताया गया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं। तो उसी के नीचे दोस्तों अगला आप यहाँ पे देख पा रहे हो, उसके अथवा में क्वेश्चन ये आपसे पूछा जाएगा, व्यवसाय में सफलता के लिए अधिकतम तत्व आवश्यक तत्व। देखिएगा दोस्तों, व्यवसाय में सफलता के लिए आवश्यक तत्व क्या क्या है। पहला तत्व है उद्देश्य, दूसरा है योजना, व्यवसाय का स्थान, विन्यास व आकार, वित्तीय संसाधन, सुदृढ़ संगठन और कुशल प्रबंधन। ये दोस्तों व्यवसाय में सफलता के लिए आवश्यक तत्व है, ये आपको लिख लेना चाहिए।
उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, थोक एवं फुटकर व्यापार में अंतर आपको बताना है। तो देखिएगा थोक व्यापार क्या होता है और फुटकर व्यापार क्या होता है, इसमें अंतर आपको बता देना है, जिससे कि आपको ये समझ में आ जाए। आगे पहला आप देख पा रहे हो, यहाँ पर पहला लिखा है, जब किसी वस्तु का अधिक मात्रा में क्रय विक्रय किया जाता है तो उसे थोक व्यापार कहते हैं। जब थोक व्यापारी से थोड़ी थोड़ी मात्रा में माल खरीदकर उपभोक्ता को आवश्यकता अनुसार बेचा जाता है तो उसे फुटकर व्यापार कहते हैं। उसी के अलावा दोस्तों अगला अंतर यहाँ से आपको ये याद कर लेना, पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपके पास में, चाहे सेट ए आए, बी आए, सी आए, डी आए, कोई सा भी सेट आए दोस्तों, सभी सेटों में आपको यही देखने को मिलने वाला है। तो आप पूरा इसको यहाँ से देख सकते हो। इस प्रकार से अंतर पूरा आपसे परीक्षाओं में पूछा जाएगा, जो कि यहाँ पर बताया जा रहा है। आगे आप यहाँ पे देख पा रहे हो माल का क्रय व पूर्ति। तो देखिएगा थोक व्यापारी सीधे उत्पादक से माल खरीदता है, फुटकर व्यापारी थोक व्यापारी से माल खरीदता है। पूंजी, इसके लिए बड़ी मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है, इसके लिए अत्यधिक पूंजी की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सभी को थोक व्यापार और फुटकर व्यापार में अच्छे से अंतर याद कर लेना है, यह आपसे परीक्षाओं में बिल्कुल पूछा जाएगा। उसी के अलावा दोस्तों आपसे यहाँ पर आप देख पा रहे हो सुपर बाज़ार की विशेषता यहाँ से आपसे पूछी गई है कि सुपर बाज़ार की विशेषता लिखिए। सुपर बाज़ार की क्या क्या विशेषता है इसको आप इस जगह से देख सकते हो। पहला लिखा है सुपर बाज़ार में विविध वस्तुओं विशेष रूप से खाद्य पदार्थों की बिक्री एक ही स्थान पर की जाती है। दूसरा लिखा है ये संगठन विभाग के आधार पर किया जाता है, इसमें स्वयं सेवा सिद्धांत पर बिल दिया जाता है, ग्राहक को निःशुल्क सेवा सीमित आधार पर प्रदान की जाती है। और उसी के नीचे दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया था, संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय की विशेषता आपको बतानी है। तो संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय की विशेषता क्या क्या दोस्तों? जन्म से सदस्यता मिल जाती है, पृथक विधान होता है, प्रबंध मुखिया या कर्ता के द्वारा किया जाता है। और उसी के नीचे दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हो दायित्व, दायित्व क्या है दोस्तों? इस व्यवसाय में कर्ता का दायित्व असीमित होता है। कितना होता है दोस्तों? असीमित। संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय जो होता है ना, उसमें असीमित दायित्व होते हैं। चलिए अब इसी का अथवा वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अथवा वाला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है, साझेदारी के प्रकार आपको बताने थे। देखिएगा दोस्तों साझेदारी कितने प्रकार की होती है? चार प्रकारों की होती है। ऐच्छिक साझेदारी, विशेष साझेदारी, सामान्य साझेदारी और सीमित साझेदारी। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको ये साझेदारी यहाँ से नोट कर लेनी है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे दोस्तों आप इस जगह से देख पा रहे हो, यहाँ से आपसे विभागीय भंडारण के गुण पूछे गए हैं, तो इनको आप यहाँ से लिख लीजिएगा और अच्छे से नोट भी कर लीजिएगा। पहला क्या दिया गया है, ग्राहकों के लिए आकर्षक विभागीय भंडारण होता है, केंद्रीय स्थानों तक सीमित होता है, ग्राहकों को सेवाएं मिलती है और मितव्ययिता होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ से आपको इसको नोट कर लेना है। उसी के नीचे दोस्तों अगला दिया गया है बहुसंख्यक दुकानों के लाभ। बहुसंख्यक जो दुकानें होती है उसके क्या लाभ है दोस्तों? पहला लाभ है मितव्ययिता होती है, अधिक बिक्री हो जाती है, मध्यस्थों की समाप्ति हो जाती है, जोखिम का फैलाव हो जाता है, विज्ञापन व्यय में कमी आती है, उपभोक्ताओं को लाभ होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये सभी क्वेश्चन और उनके आंसर यहाँ से आपको नोट कर लेने हैं। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और अगले के क्वेश्चन को भी समझ लेते हैं।
तो आगे दोस्तों आप इस जगह से देख पा रहे हो व्यवसाय के स्वयं के प्रति दायित्व क्या क्या, व्यवसाय के स्वयं के प्रति दायित्व क्या क्या है ये आपको बताना। तो पहला दिया गया है दोस्तों, व्यवसाय का कुशलतापूर्वक संचालन करना, उचित लाभ कमाना, प्रतिष्ठा बनाए रखना, वंचित बाजार में प्रवेश, व्यावसायिक क्षमता का विस्तार करना। और उसी के नीचे दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया, पर्यावरणीय प्रदूषण के प्रकार। पहला प्रकार क्या है दोस्तों, वायु प्रदूषण है, दूसरा जल प्रदूषण है, तीसरा भू प्रदूषण है और चौथा शोर या ध्वनि प्रदूषण है। और चलिए अब आगे क्वेश्चन और उनके आंसर देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारह में दोस्तों आपसे पूछ, पूछा गया था ई कॉमर्स के अनुप्रयोग लिखिए। तो ई कॉमर्स के अनुप्रयोग क्या क्या है? पहला है उपभोक्ताओं की खोज, प्रचार, विक्रय संवर्धन, क्रय विक्रय क्रय पूर्व जानकारी, विशिष्ट आवश्यकताओं की पूर्ति, कोषों का हस्तांतरण। ई कॉमर्स के लाभ क्या क्या है दोस्तों? विश्व बाजार, तीव्र हस्तांतरण, आगमों में वृद्धि, प्रतियोगिता शक्ति में वृद्धि, मानव शक्ति की आवश्यकता कम, क्रियाशील लागतों की कमी। तो इस प्रकार से दोस्तों ये आपको यहाँ से लिख लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों के उत्तर भी देखते हैं। तो देखिएगा दोस्तों अगला जो क्वेश्चन था आपका, इसमें आपसे पूछा गया था व्यवसाय, पेशा और रोजगार से आशय बताइए। तो यहाँ पर आपको दोस्तों व्यवसाय का आशय लिखा गया है, व्यवसाय से क्या आशय है यहाँ से आप पूरा इसको नोट कर सकते हो। यहाँ पे आपको पेशे का लिखा गया है, या आप पेशे से क्या आशय इसको आप यहाँ से नोट कर सकते हो। और उसी के नीचे दोस्तों यहाँ पे आपको रोज़गार का लिखा गया है, आप रोज़गार से क्या आशय इसको आप इस जगह से नोट कर सकते हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। अगले प्रश्न में दोस्तों ये आपको पूरा याद कर लेना है, व्यवसाय, पेशे तथा रोजगार में अंतर बताइए। तो ये व्यवसाय है, ये पेशा है और ये रोजगार है, तीनों में अंतर दोस्तों यहाँ पर बताए गए हैं। पहला क्या लिखा, व्यवसाय करने के लिए विशिष्ट ज्ञान एवं किसी न्यूनतम योग्यता की आवश्यकता नहीं होती है। पेशे में विशिष्ट ज्ञान एवं योग्यता का होना आवश्यक है। सेवा योजक द्वारा निर्धारित योग्यता प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती है। अगला लिखा दोस्तों प्रतिफल, व्यवसाय में व्यवसाय के प्रतिफल के रूप में लाभ प्राप्त होता है। पेशेवर व्यक्ति को अपनी सेवा के प्रतिफल के रूप में फीस मिलती है। रोजगार में व्यक्तियों को मजदूरी या वेतन प्राप्त होता है। व्यवसाय के अंतर्गत उसकी प्रकृति एवं आकार के अनुसार पूंजी विधि की योजना आवश्यक होती है। पेशे में सामान्यतः सीमित पूंजी की आवश्यकता होती है, रोजगार हेतु सीमित तो ये होता है। पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ से आपको पूरा क्वेश्चन और उसका आंसर यहाँ से नोट कर लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का उत्तर समझते हैं। अगला जो क्वेश्चन दोस्तों आप सभी को जो याद कर लेना चाहिए वो यहाँ पर बताया गया है। क्या लिखा है, व्यवसाय में सफलता के लिए आवश्यक तत्व लिखिए। तो व्यवसाय में सफलता के लिए आवश्यक तत्व क्या क्या है दोस्तों? पहला तत्व है उद्देश्य। उद्देश्य में क्या है दोस्तों, किसी भी व्यवसाय को सफलता से चलाने के लिए उसके उद्देश्य को स्पष्ट रूप से निर्धारित किया जाना चाहिए। दूसरा दोस्तों, सुनिश्चित उद्देश्यों के निर्धारण के पश्चात उन्हें पूरा करने हेतु उचित योजना से आशय भविष्य की घटनाओं और पूर्वानुमान लगाना उनके अनुसार कार्यक्रम तैयार करने से है। तीसरा दिया गया व्यवसाय स्थान विन्यास का आकार। अनुकूल स्थान सही विन्यास एवं उचित आकार के होने पर ही ग्राहकों को आकर्षित करने की सुविधा होती है। तो इस प्रकार से पूरा दोस्तों यहाँ से आपको लिख लेना है। अगला लिखा है दोस्तों, वित्तीय संसाधन वित्तीय आधुनिक व्यवसाय का जीवन रक्त है। पर्याप्त वित्त होने पर ही व्यवसाय अपने उद्देश्यों को पूरा कर सकता है। तो इस प्रकार से दोस्तों पूरा का पूरा यहाँ से आपको नोट कर लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न के उत्तर देखते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पे आप देख पा रहे हो, सरकारी कंपनी की विशेषताएं निम्नलिखित है। सरकारी कंपनी की क्या क्या विशेषता होती है, यानी कि प्रश्न में आपसे ये पूछा गया था कि सरकारी कंपनी की विशेषताएं बताइए। तो क्या क्या होती है दोस्तों सरकारी कंपनी की विशेषताएं, आप इस जगह से देख पा रहे हो। पहला लिखा है, ये कंपनी अधिनियम के अंतर्गत समामेलित संस्था है। कंपनी को आधे से अधिक या संपूर्ण अंश पूंजी पर सरकार का स्वामित्व होता है। सरकारी कंपनी में सरकारी लेखांकन एवं अंकेक्षण नियम लागू नहीं होते हैं। इसकी स्वतंत्र लेखा प्रणाली होती है। इसके कर्मचारी लोक सेवक नहीं होते हैं। इसका अपना अलग स्टाफ होता है। ये अपनी आप को अपने पास रखने तथा खर्च करने के लिए स्वतंत्र है। और उसी के नीचे दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, बहुराष्ट्रीय निगमों के लाभ लिखिए। तो बहुराष्ट्रीय निगमों के क्या क्या लाभ है दोस्तों, आप इस जगह से पूरा नोट कर सकते हो। पहला लिखा है, विदेशी पूंजी की प्राप्ति होती है, विकसित पूंजी तकनीक है, रोजगार में वृद्धि होती है, प्राथमिकता वाले उद्योगों का विकास होता है, नए उत्पादनों का विकास होता है, विदेशी विनिमय होता है, जीवन स्तर में सुधार होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको पूरा यहाँ से लिख लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछा गया है, व्यावसायिक वित्त के महत्व। तो व्यावसायिक वित्त के क्या क्या महत्व है? वस्तु के उत्पादन का विचार करने के उपरांत उससे संबंध में बाजार अनुसंधान करवाने व उसका नियोजन करने में व्यावसायिक वित्त की आवश्यकता होती है। व्यवसाय के लिए भूमि व भवन, मशीनें, संयंत्र, ट्रेडमार्क आदि की स्थायी परिसंपत्तियों को क्रय या उधार प्राप्त करने के लिए वित्त महत्वपूर्ण होता है। तो ये पूरा दोस्तों आपको यहाँ से लिख लेना है। अगला जो क्वेश्चन था दोस्तों, उसमें आपसे पूछा गया था बैंक किसे कहते हैं, भारतीय बैंकिंग अधिनियम उन्नीस सौ उनपचास को समझाते हुए बैंकों के प्रकार लिखिए। तो ये क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर बताया गया। बैंक का अर्थ क्या है? बैंक से आसे ऐसी संस्था से है जो मुद्रा का लेन देन करती है, जनता से जमा स्वीकार करती है और उन्हें ऋण प्रदान करती है। किंतु व्यापक अर्थ में बैंक से आसे ऐसी संस्था से जो मुद्रा तथा साख के व्यवसाय करती है, परिभाषा को एक विद्वान द्वारा दी गई है। और उसी के नीचे दोस्तों भारतीय बैंकिंग कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ उनपचास के अनुसार क्या है दोस्तों, बैंकिंग का आशय उधार देने या विनियोग करने के प्रयोजन से जनता को मुद्रा के निक्षेपों को स्वीकार करना है, जो मांग अथवा चेक ड्राफ्ट आदि द्वारा देय होते हैं। बैंकों के प्रकार क्या क्या दोस्तों आप इस जगह से नोट कर सकते हो। व्यापारिक बैंक, कृषि बैंक, औद्योगिक बैंक, विदेशी विनिमय बैंक, केंद्रीय बैंक और अंतर्राष्ट्रीय बैंक। यहाँ से आपको सभी ये पूरे नोट कर लेने हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप दोस्तों इस जगह से देख पा रहे हो, बीमा के सिद्धांत क्या क्या है। तो बीमा के सिद्धांत क्या क्या होते हैं दोस्तों आप इस जगह से देख पा रहे हो। पहला लिखा बीमा योग्य हित का सिद्धांत है, परम सदविश्वास का सिद्धांत है, क्षतिपूर्ति का सिद्धांत है, स्थान ग्रहण का सिद्धांत है, निकटतम करण का सिद्धांत है, अंशदान का सिद्धांत है और हानि न्यू न्यूनीकरण का सिद्धांत है। तो ये पूरा का पूरा दोस्तों आपको इस जगह से पूरा लिख लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन के आंसर भी देख लेते हैं।
आगे दोस्तों आप इस जगह से देख सकते हो विदेशी व्यापार का अभिप्राय क्या है। यहाँ से आपको पूरा ये नोट कर लेना चाहिए कि विदेशी व्यापार का अभिप्राय क्या है। तो देखिएगा, विदेशी व्यापार का अर्थ उस व्यापार से है जिसके अंतर्गत दो या दो से अधिक देशों के बीच वस्तु और सेवाओं का विनिमय किया जाता है। और विदेशी व्यापार का क्या महत्व है, तो इन बिंदुओं के आधार पर दोस्तों आपको विदेशी व्यापार का पूरा महत्व समझा देना है। प्राकृतिक साधनों का समुचित प्रयोग होता है, तीव्र आर्थिक विकास होता है, बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है। तो पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ से आपको पूरा लिख लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन दोस्तों आपको याद करना है वो ये है, विश्व व्यापार संगठन के उद्देश्य, कार्य एवं लाभों की विवेचना कीजिए। तो विश्व व्यापार संगठन के उद्देश्य क्या क्या, जीवन स्तर में वृद्धि करना, तो ये सभी उद्देश्य आप इस जगह से नोट कर सकते हो। और उसी के नीचे दोस्तों यहाँ से आपसे पूछा गया है विश्व व्यापार संगठन के कार्य, क्या क्या कार्य दोस्तों आप इस जगह से पूरा नोट कर सकते हो। क्या क्या लिखा है, विश्व व्यापार समझौते के कार्यान्वयन एवं संचालन हेतु सुविधाएँ प्रदान करना, विवादों के निपटारे से संबंधित नियमों एवं प्रतिक्रियाओं को प्रशासित करना, व्यापार नीति से संबंधित नियमों एवं प्रावधानों को लागू करना, वैश्विक आर्थिक नीति निर्माण में सामंजस्य उद्देश्य से मुद्रा कोष व विश्व बैंक को सहयोग करना और विश्व संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करना। और उसी के नीचे दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हो विश्व व्यापार संगठन के ये लाभ आपको यहाँ से नोट कर लेने चाहिए। और उसी के अलावा दोस्तों यहाँ पर कुछ लाभ और ये दिए गए हैं, तो आप सभी लोग इसको पूरा नोट कर लेंगे। तो दोस्तों आपने देखा पूरा का पूरा आपका जो क्वेश्चन पेपर होने वाला है, इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपको परीक्षा में पूरा देखने को मिल जाएगा, जो कि मैंने आप सबको पूरा बता दिया है। दोस्तों इसी के साथ में मैं आप सबको वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं और इस वीडियो से विदा लेता हूं। नमस्कार।